नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं और ये खुशखबरी किन युवाओं के लिए है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दोस्तों army में एक बहुत बड़ी भर्ती निकल चुकी है और ये भर्ती किस स्टेट के लिए है वो मैं आपके लिए अभी आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। इस भर्ती से रिलेटेड आपकी जो भी जानकारी होगी पूरी की पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। लेकिन दोस्तों इस समय आप देख रहे हैं कि हम हैं इस समय इंडियन army की official वेबसाइट पर, जहां पर दोस्तों मैंने इनका official पेज खोल के रखा हुआ है लेटेस्ट रैली का। तो यहां पर दोस्तों कौन-कौन से स्टेट के लिए रैली निकली हुई है मैं आपको पूरी बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों अभी हम बात करेंगे केवल एक स्टेट की भर्ती के लिए, जहां पर दोस्तों काफ़ी भारी संख्या में भर्ती निकली हुई है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए डिफेंस से संबंधित पूरी पूरी जो वैकेंसीज निकलती हैं उनकी सबसे पहले जानकारी देते रहते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों आप देख रहे होंगे कि इनकी जनरल नॉलेज, जीएस और करंट अफेयर्स की वीडियोस भी हम आपके लिए देते रहते हैं, जो कि दोस्तों स्पेशल डिफेंस की तैयारी के लिए ध्यान में रखते हुए बनाई जाती हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो Notification है इसको मैंने पहले ही खोल के रखा हुआ है और सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये भर्ती किस स्टेट के लिए है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर army recruiting office Siliguri West Bengal, ठीक है। यहाँ पर ये जो भर्ती है दोस्तों ये वेस्ट बंगाल के लिए निकली हुई है और यहाँ पे सिलीगुड़ी एआरओ की तरफ से ये भर्ती निकाली गई है। दोस्तों आपने कभी भी नहीं देखा होगा कि मेरे चैनल पर आपको कभी फालतू में बकवास करते हुए हम आपके लिए सीधे पॉइंट पे लेकर आते हैं और जो भी डिटेल्स होती है वो आपको सही सही बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये जो भर्ती है वो केवल सिलीगुड़ी एआरओ के लिए है। अब सिलीगुड़ी एआरओ में ये जो डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सिलीगुड़ी एआरओ में दोस्तों जो डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं वो है जलपाईगुड़ी, दार्जिलिंग, अलीपुरद्वार, मालदा, कालिम्पोंग, उत्तर दीना उत्तर दिनाजपुर, दक्षिण दिनाजपुर एंड कूच बिहार, ठीक है। ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों। अभी मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि जब आपके स्टेट में भर्ती आएगी तब भी आपको वीडियोस मिल जाएगी। तो अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखना चाहते हैं तो देख लीजिए, अगर आपसे संबंधित है, नहीं तो आप क्विट करके जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू वीडियो से क्विट करके जाने से पहले आप वीडियो से वीडियो के लिए आप लाइक और कमेंट जरूर कर दें और इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें, जिससे दोस्तों ये जो वीडियो जिस युवाओं तक पहुंचना चाहिए उन तक पहुंच जाए। तो चलिए अभी हम आपके लिए जो जानकारी है वो दे देते हैं दोस्तों। ये जो भर्ती है दोस्तों इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 14 नवंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और ये दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन होंगे वो 28 दिसंबर तक आपके चलते रहेंगे, ठीक है। 28 दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद में दोस्तों ये जो भर्ती है यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि एग्जैक्ट डेट एंड लोकेशन जो है वो आपके लिए एक कंफर्म लेटर के साथ, एक लेटर के साथ में कंफर्म कर दिया जाएगा। मतलब अभी इसकी एग्जैक्ट डेट, भर्ती कब होगी और इसकी लोकेशन नहीं बताई गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है exact date and location, location venue of rally will be confirmed later as per COVID nineteen pandemic situation. ठीक है, तो अभी तक इसकी डेट क्लियर नहीं है, लेकिन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी लास्ट डेट 28 दिसंबर 2020 तक है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स की भर्ती निकली हुई है वो मैं आपको बता चुका हूँ। अभी यहाँ पर कौन कौन सी ट्रेड्स की भर्ती है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी की यहाँ पर सबसे पहले भर्ती है जीडी की, जिसमें आपकी एज लिमिट होगी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल। आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए दोस्तों इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में। आपके यहाँ पर दोस्तों हाइट जो होनी चाहिए वो मिनिमम हाइट होनी चाहिए आपकी 169 सेंटीमीटर और आपका चेस्ट होना चाहिए 77 सेंटीमीटर। अब आप यहाँ पर देखेंगे इस बार दोस्तों आपने कभी भी मेरी वीडियोस देखी होंगी तो उसमें यहाँ पर जो Notification होता है army का, उसमें दोस्तों आपका वेट का एक कॉलम भी होता है कि आपको वेट की रिक्वायरमेंट कितनी है। लेकिन दोस्तों अभी मैंने करीब पंद्रह दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि army में जो पहले वेट था कि मिनिमम फिफ्टी के जी, वो अभी चेंज कर दिया गया है। अभी आपकी एज और आपकी हाइट के हिसाब से आपका वेट लिया जाएगा, जिसके द्वारा दोस्तों आपका जो मिनिमम वेट है वो अब हो गया है फिफ्टी टू के जी। ठीक है, और मैक्सिमम वेट की भी यहाँ पर लिमिट हो गई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जाकर जरूर देखें। ठीक है, तो दोस्तों उस वीडियो से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपकी कितनी हाइट, कितनी एज है और आपके लिए तो कितना वेट की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो उसी हिसाब से आप अपना तैयारी कर लेना। तो दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए आपको अप्लाई करने के लिए क्लास टेंथ पास होना चाहिए। आपके ओवरऑल जो परसेंटेज है वो 45% होनी चाहिए। उसके बाद में आपका दोस्तों जो सिंगल सब्जेक्ट में आपके मार्क्स हैं वो 33 मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट भर्ती की तरफ। तो नेक्स्ट है हमारे यहाँ पे सोल्जर टेक्निकल। तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती जो निकली हुई है इसके दोस्तों जो आपकी एज लिमिट होगी वो होगी साढ़े सत्रह से तेईस साल तक, और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना अनिवार्य है। हाइट आपकी यहाँ पर सेम होगी एस जी डी एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर और आपका चेस्ट होगा यहाँ पे 77 सेंटीमीटर विदाउट एक्सपेंशन। ठीक है, उसके बाद में आपको 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन करना होगा, जिससे आपका चेस्ट मिनिमम हो जाएगा दोस्तों 77 से बयासी सेंटीमीटर। ओके, इस भर्ती में आपको अप्लाई करने के लिए दोस्तों इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए और ये टेक्निकल की भर्ती है तो आप सभी को पता भी होना चाहिए, लेकिन अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि सोल्जर टेक्निकल के लिए अप्लाई करने के लिए आपके लिए physics, chemistry, math plus English ये चार सब्जेक्ट होना जरूरी है और इन चारों सब्जेक्ट में आपके जो है वो ओवरऑल परसेंटेज होने चाहिए 50% और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 40% से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए। ठीक, उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे Soldier technical aviation ammunition examiner, इसके लिए भी दोस्तों एज पर टेक्नीशियन जो आपका टेक्निकल है सेम टू सेम वही क्राइटेरिया रहेगा, इसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ है। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट। तो दोस्तों सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती देखने के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। और आपकी जो हाइट है वो वन सिक्सटी नाइन सेंटीमीटर, चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। और इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपके पास में दोस्तों physics, chemistry, biology plus English होना ज़रूरी है। अगर आपके पास में ये चार सब्जेक्ट हैं और आपके इंटरमीडिएट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं और किसी भी सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की आपको अप्लाई करने के लिए एक एजुकेशन क्वालिफिकेशन और भी है। अगर आपके पास में ये जो ऊपर चार सब्जेक्ट मैंने बताए ये नहीं है, फिर भी आपके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक तरीका और है, उसमें दोस्तों आपके लिए science with physics, chemistry, botany, zoology and English with minimum fifty percent marks, ठीक है। यहाँ पर आपकी बायोलॉजी अगर आपके पास में नहीं है तो आपके पास में बॉटनी या जूलॉजी होनी चाहिए, फिर भी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी क्राइटेरिया आपका सेम रहेगा। उसके बाद में आती है दोस्तों सोल्जर क्लर्क्स और स्टोर कीपर। तो सोल्जर क्लर्क और स्टोर कीपर की भर्ती के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो सेम है, साढ़े सत्रह से तेईस साल। और आपकी जो हाइट है यहाँ पर दोस्तों उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको रिलैक्सेशन मिलने वाला है। यहाँ पे दोस्तों आपकी जो हाइट है यहाँ पर क्लर्क्स के लिए वो वन सिक्सटी टू सेंटीमीटर आपको केवल ली जाएगी। अगर आपकी वन सिक्सटी टू सेंटीमीटर हाइट है फिर भी आप क्लर्क्स के लिए जाकर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अभी आपके पास में टाइम है इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए, अट्ठाईस दिसंबर तक आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और ये जो भर्ती होनी है वो जनवरी के लास्ट में आपकी भर्ती का डेट भी आ जाएगी। चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपके पास में पीसीएम फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, ठीक है, और आपके पास में इंग्लिश होना ज़रूरी है। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपके जो ओवरऑल परसेंटेज है वो दोस्तों आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और आपका यहाँ पे जो मिनिमम परसेंटेज है मतलब सिंगल सब्जेक्ट में वो पचास परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों सोल्जर टेक सोल्जर ट्रेड्समैन की। तो सोल्जर ट्रेड्समैन की भर्ती के लिए दोस्तों यहाँ पर सेम क्राइटेरिया होता है एसजीडी की तरह, लेकिन यहाँ पर बस एक चीज़ होती है कि यहाँ पर आपका जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होती है और यहाँ पर जीडी में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स मांगते हैं। क्लास टेंथ में यहाँ पर वो नहीं है, यहाँ पर आपके केवल आपको सिंपल क्लास टेंथ पास होना चाहिए और आपके किसी भी सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक।
उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन एट पास। तो दोस्तों एक बात आपको बता दूं कि इंडियन आर्मी एक ऐसी जॉब है, ऐसी संस्था है जो अभी भी आपके लिए आठवीं पास अगर आप हैं फिर भी आपको सरकारी नौकरी देती है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो एज लिमिट है आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल है। अगर आप आठवीं पास भी हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी जो हाइट है वो वन सिक्सटी नाइन सेंटीमीटर, चेस्ट आपका सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर और आपको केवल क्लास एट पास है ना। अगर आप क्लास एट पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों कौन से ट्रेड के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए वो डिटेल। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि दोस्तों यहाँ पर आपकी जो फिजिकल होगा वो आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जो आपको, जिसके लिए आपको दो ग्रुप होंगे। फर्स्ट ग्रुप होगा आपका पाँच मिनट तीस सेकंड तक, जिसके लिए आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे, और सेकंड ग्रुप होगा आपका पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट।